हेलो दोस्तों, नमस्कार। Nikhil Stock Academy में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज फाइनेंस सेक्टर से रिलेटेड एक बिजनेस मॉडल के बारे में डिस्कस करेंगे। बिजनेस मॉडल का नाम है आवास फाइनेंस, जो लोन प्रोवाइड करवाते हैं, होम लोन और अदर लोन प्रोवाइड करवाते हैं। लगभग टॉप से 55% डाउन है। इसमें और कितनी गिरावट आ सकती है, लगभग मतलब कि यहाँ से रिवर्स होने की पॉसिबिलिटी कितनी है, नीचे की लेवल अगर गिरावट आती है तो कौन से लेवल है, अगर 1-2 साल का नज़रिया हो तो इसमें बाइंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, जो पहले से इन्वेस्ट है उनको क्या करना चाहिए, हो सकता है इसमें और गिरावट आए। डिटेल से इसके बिजनेस मॉडल, फंडामेंटल और टेक्निकल चार्ट के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि किन लेवल पे बाइंग करनी चाहिए, डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। जुबिलेंट फूड के बारे में डिस्कस किया, केमिकल सेक्टर का बहुत मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है। पोशाक लिमिटेड के बारे में डिस्कस किया, तत्व ईंधन के बारे में डिस्कस किया। आप इन स्टॉक में पहले से इन्वेस्ट हो, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, एक्युमुलेट करना चाहते हो तो इन वीडियो को देख के डिसाइड कर सकते हो कि कब और किस तरह से बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों, आवास फाइनेंस का ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है। अगर अपने इसमें एक अगर ट्रेंड को देख के देखिए, ट्रेंड की बात करें तो किस तरह से अपन ट्रेंड को आइडेंटिफाई करते हैं। तीन तरह के ट्रेंड होते हैं, एक अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज। अप ट्रेंड को अपने सबको पता है, इस तरह से अप ट्रेंड का पता होना चाहिए। अप ट्रेंड इस तरह से जाता है, डाउन ट्रेंड होता है, डाउन ट्रेंड अप ट्रेंड में हायर टॉप हायर बॉटम मिलते हैं, डाउन ट्रेंड में lower top lower bottom pattern मिलते हैं। इस तरह से जो पहले से जुड़े हुए हैं उनको एग्जाम्पल अगर बिल्कुल ही नहीं पता हो तो छत वाला एग्जाम्पल हमने डिस्कस करते हैं, छत पर किस तरह से जाते हैं वापस आते हैं, उस एग्जाम्पल को आप समझ सकते हो, एकदम ट्रेंड को आपको आइडेंटिफाई कर सकते हो उससे। और अब देखिए डाउन ट्रेंड की बात करें तो डाउन ट्रेंड में इसमें टॉप लेते हैं, बॉटम लेते हैं, नीचे वाला टॉप लोअर टॉप होता है, लोअर टॉप होता है। अब इस तरह से अगर वापस ऊपर की तरफ जाना होता है तो इसको लोअर टॉप पैटर्न को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करेगा, तब ट्रेंड चेंज होगा। अब इस स्टॉक की बात करते हैं, ये डाउन ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड में ये लोअर टॉप पैटर्न बन रहे हैं। अगर बात करें इसमें तो 1700 मतलब 1700 हो सकता है लगभग, ये भी मान सकते हो, लेकिन ये मेरे ये मान सकते हो, ठीक है। 1700 को अगर ब्रेकआउट करेगा, 17 पहला देख सकते हो 1600 और दूसरा मतलब सही 1700 रहेगा। तो 1700 को अगर ब्रेकआउट करता है तब इसमें ट्रेंड चेंज होने की पॉसिबिलिटी है। जो फ्रेश में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए यहाँ से बाइंग बनेगी, नहीं तो कोई भी बाइंग नहीं बनेगी। इस स्टॉक का डाउन ट्रेंड चल रहा है, एक बार भी अपने जो लोअर टॉप पैटर्न होते हैं उसको ब्रेकआउट नहीं किया है। तो ये हो गया पहली बात। तो इसको जो फ्रेश सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उस स्टॉक से अभी दूर रहना चाहिए। फिर बात करते हैं कि इन लेवल पे किन लेवल पे इस पे बाइंग कर सकते हैं, मेजर सपोर्ट कहाँ पर है और बाइंग करना चाहते हैं तो किन लेवल पर जो थोड़ी रिस्क लेना चाहते हैं उनके लिए बात करते हैं। अब देखिए ट्रेंड की तो बात छोड़ दी, ट्रेंड डाउन ट्रेंड है। फिर बाद में बात करते हैं कि मेजर सपोर्ट यहाँ पर एक होता है दोस्तों बाइंग टीआरसीपी और सेलिंग टीआरसीपी किस तरह से अपन आइडेंटिफाई करते हैं उसका समझने की कोशिश करते हैं। देखिए बाइंग टीआरसीपी सेलिंग टीआरसीपी हमने मंथली टाइम फ्रेम का यूज में किया है। यहाँ पर एक बुलिश इनगल्फिंग टाइप की पैटर्न बनी है, प्रॉपर नहीं है, ध्यान दीजिए। फिर दूसरा होता है शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न, ये जो एक टॉप में बनती है, डाउन ट्रेंड का सिग्नल है। और यहाँ पर देखो shooting star candle stick pattern है, ये हैंगिंग मैन टाइप का कैंडल स्टिक पैटर्न बना है। यहाँ पर inverted hammer candle stick pattern बना है अभी। तो यहाँ पर देखो आप देख पाओगे कि डबल टॉप टाइप का पैटर्न बन रखा है। अगर मैं इसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट करूँ तो लाइन तो पॉइंट टू पॉइंट होगा, थोड़ा बहुत कम ही दिखाई देगा मेरे हिसाब से, लेकिन इसमें आप देख सकते हो कि एक बार गया है तो ये डबल टॉप पैटर्न, अब देखो डबल टॉप पैटर्न ये इस तरह से होगा। अब इस लेवल को ध्यान दीजिए, इस लेवल को अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन कर दिया तो और इसमें गिरावट आने की पॉसिबिलिटी बन सकती है। अब देखिए मैं वीकली टाइम फ्रेम कर देता हूँ एक बार। देखो इस तरह से ये डाउन ट्रेंड है, तो इस लेवल ये लेवल है कितना है, मतलब 1330 के लगभग मान लीजिए। 1330 को अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करता है, 1330 मतलब नीचे की तरफ ब्रेकडाउन, ये डिसाइसिव मतलब रेड कैंडल खतरनाक बनेगी, जो बियर्सिंग रेड कैंडल होती है ना, मारूबुजा टाइप की कैंडल, वो बनती है, तो फिर इस लेवल पर आने की पॉसिबिलिटी बन जाएगी। ट्रेंड डाउन है, बाइंग अपॉर्चुनिटी सेफ इन्वेस्टमेंट के लिए कोई भी बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं बनेगी, ठीक है। अब देखते हैं कि इसका थोड़ा सा बिजनेस मॉडल देख लेते हैं, किस तरह का इसका बिजनेस मॉडल है। आवास फाइनेंस का देख सकते हो आपकी, ये इसके 1,90,000 इसका ये लोन मतलब अकाउंट है और इसकी ब्रांचें भी है। दूसरा लोन प्रोवाइड करवाते हैं, लोन प्रोडक्ट कौन से, होम लोन प्रोवाइड करते हैं, होम कंस्ट्रक्शन का काम चलता है, उस लोन जो मतलब बिल्डिंगें बनाती है वो फाइनेंस देती है। MSB ये बिजनेस लोन है। लोन एजेंट अगेंस्ट प्रॉपर्टी के साथ, प्रॉपर्टी के अगेंस्ट भी आप लोन ले सकते हो। होम इम्प्रूवमेंट लोन जो कंस्ट्रक्शन मतलब रिपेयर घर करवाना चाहते हो उसमें लोन भी ये प्रोवाइड करवाते हैं। होम लोन बैलेंस ट्रांसफ़र इसमें भी कर सकते हैं। स्मॉल टिकट साइज लोन छोटा होता है, कैश एलर्ट प्लस वाले होते हैं वो भी होते हैं। इसमें आप देख सकते हैं home loan, home construction loan ये होता है लोन वाले, ये सारी साइजें, मतलब कुल मिला के ये बात है कि ये लोन प्रोवाइड करते हैं हर अलग अलग तरह के लोन। आप होम लोन लो, चाहे कंस्ट्रक्शन लोन लो, प्रॉपर्टी वाला लोन लो, किस तरह का भी इम्प्रूवमेंट वाला लो, सब लोन ले सकते हो। ये फिर बाद में बात करते हैं एक इसका, ये इसकी मतलब 2011 में इसमें स्थापना हुई थी और फिर बाद में देखिए मतलब ये मार्केट में आया था। मार्केट कैप की बात की जाए 11,187 मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करें 1412 है। हाई गया इसका 2025 है, लो गया 1335 का, ये लो गया है। अब इसका थोड़ा सी अपन देखते हैं नीचे की तरफ इसका बैलेंस, एक से क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट किस तरह से है, रेवेन्यू कितना हुआ है इसका, रेवेन्यू इंटरेस्ट भी कितना है। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू बढ़ा है इसका, इंटरेस्ट कितना आया है 204 था, बाद में 214 हो गया। इंटरेस्ट जो लोन देते हैं उसकी बात हो रही है। और फिर बाद में NPA net profit की बात करते हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें तो इसमें 122 था, बाद में 114 हो मतलब 17 हो गया। तो इस तरह से इसका आप देख सकते हो कि थोड़ा डिक्लाइन आया नेट प्रॉफिट में। और बाद में नेट NPA होता है वो कितना, नॉन पर्पज एसेट होता है वो कितना है इसमें, ये एक सेकंड जीरो, मतलब ये तो बराबर ही है तो ठीक है, कोई बड़ा है थोड़ा बहुत।
ये भी मतलब कम होना चाहिए। अब बात करते हैं इस तरह से बैलेंस शीट की बात करें, बैलेंस शीट की बात करें तो इसका इक्विटी कैपिटल कितना है, 70-79 है, करोड़ की वैल्यू है डिस्कस सारे में। रिजर्व इसके पास में कितना है, 30-34 है। बोरोइंग कर्जा मतलब कि 11,2200 है, तो ये तो इतना थोड़ा बहुत बढ़ा है पहले क्वार्टरली रिजल्ट से। अब इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दोस्तों अगर इसको देखना हो तो किसके अंदर की साइट पे जाके आप देख सकते हो, आप चेक कर सकते हो खुद, है ना। और किसी भी कंपनी का रिजल्ट देखना हो उसका मैं सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा। बीएसई की साइट होती है उस पर आप जाके देख सकते हो। अगर आपको इसके सेपरेट वीडियो चाहिए तो कमेंट में कर सकते हो, अलग अलग कंपनियों के किस तरह से रिजल्ट देखे जाते हैं, ठीक है उसका। अब देखिए इसका प्रमोटर के पास होल्डिंग FIs, DIs और पब्लिक के पास में। प्रमोटर के पास होल्डिंग 39% है, पब्लिक FIs के पास में 32 है और DIs की होल्डिंग है 15% है और पब्लिक के पास में 13% की होल्डिंग है। इस तरह पब्लिक की होल्डिंग भी बहुत है इसमें। नंबर ऑफ शेयर होल्डर है वो 1,32,000 मतलब 32,000 है, मतलब 1,32,000 लोगों ने इसमें इन्वेस्ट कर रखा है। अब बातें वापस आते हैं इसका टेक्निकल फंडामेंटल की बात करें तो फंडामेंटल ठीक है, लेकिन इसके क्वार्टरली रिजल्ट थोड़े डाउन आए, इस वजह से आप देखना शेयर होल्डिंग पैटर्न बैलेंस है। अब इसमें वापस आ जाते हैं अपन चार्ट पे। अब देखिए चार्ट की बात की जाए फिबोनाची रिट्रेसमेंट किस तरह से यूज में की जाती है उसको अपन समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट हमने डिस्कस भी किया। देखिए पहले उसमें इसमें देखो फिबोनाची रिट्रेसमेंट एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करती है। ये देखिए कि जिसको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ नहीं करना आता वो सब इसमें देख सकता है। फिबोनाची एक बॉटम लगाओ और टॉप लगा सकते हो, उसमें मैंने इसका सेपरेट वीडियो भी बना रखा है, जो भी साथी देखना चाहते हैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में। दूसरी बात है यहाँ पर देखो पहले सपोर्ट लिया 50% की रिट्रेसमेंट, बाद में 61% की, यहाँ पर एग्जैक्ट आप देख सकते हो कि 61% की रिट्रेसमेंट पर आया, ऊपर की तरफ गया तो 38% की रिट्रेसमेंट पर ऊपर गया, फिर वापस यहाँ पर रुका है। लेवल देखिए किस तरह से फिबोनाची रिट्रेसमेंट काम करती है। फिर बाद में यहाँ पर 61% की रिट्रेसमेंट पर आके सपोर्ट लिया, फिर वापस नीचे की तरफ आया तो ये देखो रिट्रेसमेंट काट के फिर बाद में वापस यहाँ पर आया, ये एकदम टेस्ट करके आया, वापस रेजिस्टेंस कहाँ मिला है 61% की रिट्रेसमेंट पर एकदम रेजिस्टेंस मिला है। प्रेजेंट टाइम की बात करें तो एकदम सपोर्ट लेवल पर ये ट्रेड कर रहा है, इसीलिए बोल रहा हूँ इसको एकदम रेड कैंडल यहाँ पर नहीं बननी चाहिए। अगर रेड कैंडल बन गई तो ये मान के चलो ये नीचे के लेवल वापस आ जाएंगे, इसमें जो और गिरावट आ सकती है, इस चीज़ का अपने को ध्यान रखना है। बाइंग की बात करें तो इस तरह से फिबोनाची रिट्रेसमेंट है, डाउन ट्रेंड है, सेफ इन्वेस्टमेंट के लिए कोई भी बाइंग नहीं बनेगी इस लेवल पे, जो भी है 1700 इसको करेगा। जो एक्युमुलेट करना चाहते हैं वो लेवल पे ध्यान रखिए, 70 कोई बाइंग कर देता है, बाइंग TRC बनता है तब कर सकते हो, नहीं तो नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। लेवल का ध्यान रखिए किस लेवल पर किस तरह से मूवमेंट आ सकता है। लगभग टॉप से मान सकते हो कि ये लगभग 14 मतलब 55% के लगभग तो ये नीचे की तरफ ब्रेक डाउन, 55% तो टॉप से डाउन है, तो और कितनी गिरावट आ सकती है ये लेवल भी देख सकते हो, मतलब 1000 के लगभग ही जा सकता है। इस लेवल को ब्रेक डाउन कर दिया तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपको पता रहेगा कि इस लेवल को कर दिया तो दूसरा सपोर्ट कौन सा है उस चीज़ का, देखो 1000 के लगभग इसका नेक्स्ट सपोर्ट है। तो इस तरह से आप स्टॉक में रणनीति बना सकते हो। मेरे हिसाब से इस वीडियो का कंक्लूजन निकाले तो जो सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए कोई भी बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं है। इसको ब्रेक करेगा तब इसमें इन्वेस्ट, जो रिस्क लेना चाहते हैं तो एक बार रिस्क, इसका डबल टॉप पैटर्न बन रखा है तो नीचे की तरफ गिरावट आएगी तो इन लेवल पे आ सकती है। अगर कोई बाइंग यहाँ पर नहीं आती है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी थोड़ी बहुत क्वांटिटी में कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से बाइंग TRC भी बनती है तब, नहीं तो इसमें अवॉइड कर सकते हो। तो बाद में अगर कोई ब्रेकआउट होगा तो मैं और डिस्कस कर लेंगे। इस तरह के वीडियो आप जो किसी स्टॉक में फंसे हो एनालिसिस चाहते हो तो कमेंट में जरूर बताएं, उसके बारे में हम बिजनेस मॉडल को और समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस तरह से स्टॉक में रणनीति बना सकते हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।